समस्याओं से कभी निराश न हो, डटकर उनका सामना करें। क्योंकि श्रीमद् भागवत में श्री कृष्ण भगवान ने कहा है कि जब कोई समस्या जन्म लेती है ना, साथ ही उसका समाधान भी जन्म लेता है। तो कभी भी गुड मॉर्निंग।
गुड मॉर्निंग नमस्ते।
चलो ब्रश नमस्ते।
नमस्ते। ये वाली नहीं वो की तरह।
लो ब्रश। तो कभी भी किसी भी समस्या को इतना बड़ा न समझ लें कि आपको अपना जीवन छोटा नज़र आने लगे। क्योंकि समस्या चाहे कितनी भी बड़ी हो, कितनी भी बड़ी हो, मैं मानती हूँ, लेकिन समाधान उसका ज़रूर होता है। तो चलिए इसी पॉजिटिव थॉट के साथ आज के व्लॉग की शुरुआत करते हैं। Hello my YouTube family, good morning, नमस्ते एंड जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। तो टाइम हो रखा है साढ़े सात और बच्चे वगैरह कर रहे हैं आज ब्रश, क्योंकि आज इनका स्कूल नहीं है और मैं कर रही हूँ यहाँ पर तैयारी। आज बनाऊंगी मैं भरवा करेला, जिसकी रेसिपी भी आपके साथ पूरी फुल शेयर करूँगी और इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत अच्छे बनते हैं। तो सारे मैंने छील लिया है इनका ऊपर से छिलका, और इनको छीलने के बाद इनका पूरा जितना भी मसाला था वो सारा एक साइड निकाल लिया और अच्छे से हमें इसमें मिला देंगे नमक और छोड़ देंगे इसे घंटा, आधा घंटा एक घंटा के लिए आराम से। तो इसके बाद आज देखिए अभी बजने वाले आठ और आज बच्चों का स्कूल नहीं है, बच्चों को जाना है आज ट्यूशन सुबह आठ बजे से है, जब स्कूल नहीं है तो इनका तो बस यहाँ पे मुंह वगैरह धुला दिया, ब्रुश करा दिया और थोड़ी सी कंघी वगैरह कर दूँगी, क्योंकि आने के बाद इनको नहलाऊंगी ट्यूशन से सुबह सुबह तो डेली जल्दी में।
मम्मी बाय नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते नमस्ते, जाओ। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और टाइम हो रखा है बजे हुए आठ। झाड़ू आज बाहर का थोड़ा सा काम है, पहले इसको करती हूँ। देखिए कोयल कितना अच्छा बोल रही है और मौसम बहुत अच्छा हो रखा है, जो भी हो रखा है लेकिन मौसम बहुत अच्छा हो रखा है। तो चलिए फटाफट से काम करती हूँ। तो जी बच्चे निकल गए ट्यूशन और बच्चों के जाने के बाद, और आज मम्मी नहीं है तो थोड़ा सा काम बाहर का था, ज़्यादा कुछ नहीं था, यही है जो आप देख रहे हैं। तो पहले मैं आ गई हूँ बाहर निकल के, तो मैं कर देती हूँ यहाँ से काम। यहाँ पे क्या है, ये झाड़ू वगैरह लगानी है, थोड़ा बहुत जो कूड़ा वगैरह होगा वो सब मुझे डालने हैं और थोड़ा सा भैंसों को उनका मतलब नहलाना वगैरह, तो थोड़े से काम बाहर के हैं तो पहले कर लूँगी, क्योंकि मम्मी चली गई हैं दवा लेने के लिए अपनी। तो वो अर्ली मॉर्निंग जल्दी निकल गई थी, साढ़े छः पौने सात निकल गई थी, क्योंकि जल्दी फिर नंबर वगैरह लगाना पड़ता है तो काफ़ी लेट हो जाता है।
तो आज दिन है बृहस्पतिवार का और आज ही का दिन देखिए मैं इतना सच में आजकल मेहनत कर रही हूँ ना बहुत ज़्यादा। और आज ही के दिन शाम तक जहाँ तक है आपके पास मैं कोशिश करूँगी कि ये वीडियो पहुँच जाए। तो बस यहाँ पे जितना भी उनके चारा वगैरह था वो इकट्ठा कर दिया, उसमें अच्छे से इकट्ठा करके झाड़ू लगा दी। अभी यहाँ नीचे से पूरा हम साफ़ कर देंगे और साफ़ करके इसको यहाँ से डाल देंगे और फिर एक ही बार यहाँ से करके अंदर जाऊँगी, अंदर का काम बाद में करूँगी। तो ये यहाँ पे बंधा हुआ था, अभी इसको भी अलग करना होगा तो अभी पीना है इसको पानी। और यहाँ पे हम इस तरीके से पशुओं के लिए भर के रखते हैं पानी। तो जी अभी पानी वगैरह उसको पिला के उधर बाँध दिया है और अभी मैं लग गई हूँ इनको नहलाऊँगी। तो मुझे पूछा था कल जब मैंने आपके साथ शेयर किया था, दो से तीन कमेंट मुझे आए थे इस चीज़ को लेके कि दीदी आप बताना किस तरीके से आपने अपना वेट लॉस किया था। तो जल्दी मैं पूरा रूटीन दोबारा से शुरू करूँगी तो आपको अच्छे तरीके से दिखा दूँगी कि मैंने किस तरीके से किया था। लेकिन पता नहीं उसमें अगर टाइम लग जाए, अगर आप बोलोगे तो मैं एक सामने से बैठ के पूरा आपको समझा दूँगी, क्योंकि अगर मैं उस चीज़ पे इस वीडियो में बोलने लग गई ना कि मैंने अपना वेट कैसे लॉस किया था तो ये पूरा जो भी जितना है व्लॉग पूरा बन जाएगा, लेकिन वो बातें मैं सारी नहीं बता पाऊँगी। पर इतना ज़रूर बताऊँगी कि लोग इतना कुछ दिखाते हैं ना, मैंने इतना कुछ न करने के बावजूद भी मैंने अपना वेट कम कर लिया था। और अगर मेरे पास पुरानी पिक्स वगैरह होंगी ना एक दो तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी और आप लोग खुद देख लेना, क्योंकि तब उस टाइम पे ना तो मैं यूट्यूब पे थी और ना मुझे कुछ ऐसा था तो मिल जाएँगी तो मैं देख लूँगी मेरे पास। और यहाँ पे देखिए उनको नहला दिया है, क्योंकि ये भी बेज़ुबान पशु हैं। वैसे तो गर्मी उतनी नहीं हो रखी, लेकिन फिर भी चलिए ठीक है, नहला दिया। और ये सारे यहाँ पे जो भी गोबर वगैरह था वो भी उठा के डाल दिया। ये उठाने वाला बड़ा अच्छा है, हाथ नहीं खराब होते, मम्मी ने बना रखा है इसको। थाली से काट के दो पीस इसके कर रखे हैं और बस इसी से कचरा वगैरह सब अच्छे से भर जाता है। तो चलिए यहाँ का काम हो गया है ख़त्म और हाथ पैर धोते हैं और चलते हैं अंदर की तरफ और फिर घर एक बार जुट जाते हैं अपने काम पर। तो हाथ पैर मैंने आके धो लिए हैं और ये देखिए नमक की वजह से इसने, इसने कितना सारा पानी छोड़ दिया है करेले ने। तो बस काफ़ी इसका कड़वापन ना इसी में निकल जाता है। और जिस तरीके से हम लोग बनाते हैं वैसे मम्मी भी बनाती हैं करेला, मेरी सासू माँ ज़्यादातर वो ही बनाती हैं, वो भी अच्छे बनाती हैं। लेकिन इस यही सेम तरीका है उनका भी बनाने का और मेरा भी बनाने का, लेकिन वो बना देती हैं, लेकिन आज नहीं है तो मैं बना रही हूँ। तो दो से तीन बार अच्छे तरीके से पानी में हम इनको खूब अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेंगे, क्योंकि इसमें हमने नमक भी बहुत सारा डाला था तो वो भी निकलना, निकल जाना चाहिए और इसका कड़वापन भी कम हो जाएगा। तो बिल्कुल एकदम से मैंने क्लीन कर लिया साफ़ और उसको अच्छे से निचोड़ के ले लिया, क्योंकि उसमें से हम इसमें अंदर भरने के लिए मसाला बनाएँगे। तो ये ले लिए मैंने मीडियम साइज़ बोलो या थोड़ा बड़ा बोल सकते हो प्याज, और छोटा छोटे दो आमी है और मिर्ची, क्योंकि इसके तड़के के लिए इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है बस।
लहसुन आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन मुझे उतना ज़रूरी लगता नहीं है करेले में लहसुन तो मैंने नहीं डाला है। और जो इसका जो छिलका और इसके अंदर वाले बीज थे, उसमें मैं डाल लूँगी मसाले, सिंपल से डाल लूँगी हल्दी और नमक, मिर्ची और अगर आप और भी मसाले डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। मेरा धनिया जब मैं वो बनाने जाती हूँ सब्ज़ी, तब मुझे ध्यान आता है साबुत रखा है, लेकिन पीसने का कोई टाइम ही नहीं लग पा रहा है और इसमें डाल दिया मैंने साबुत सौंफ। और साबुत सौंफ डाल के बस इसको छोड़ दिया है प्याज को जो हमने काटी थी। और इसमें दो ही चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, एक तो होती है थोड़ी सी प्याज जो कर, करेला के कड़वापन को बैलेंस करती है। एक और भी मैं बाद में डालूँगी तो आपको दिखाऊँगी कि क्या, और आम से भी काफ़ी फ़र्क आता है इसमें। तो बस ज़्यादा इसको नहीं भूनना है, हल्का सा ही इसको भूनना है, क्योंकि पूरी तरीके से फ्राई नहीं करना है इसको प्याज को। और इसके बाद जो मसाला था हमने वो डाल दिया और इसको डालकर ना इसको मैं पकने दूँगी और इसको छोड़ दूँगी अभी धीम, कम से कम पाँच सात मिनट में ये थोड़ा सा और पक जाएगा। और उसके बाद फिर मैंने डाल दी थी इसमें आमी, पहले मैंने डाली नहीं थी। और लास्ट में देखिए ये डालूँगी मैं दो चम्मच के करीब था सौंफ। इससे ना बहुत ज़्यादा बैलेंस हो जाता है इसका कड़वापन, क्योंकि सौंफ का पता है आपको टेस्ट होता है मीठा, और इसमें ये बहुत अच्छा काम करती है करेले में। और पता नहीं हम लोग तो इसी तरीके से बनाते हैं, आप लोग बताना कैसे बनाते हो। और ये है इसमें मट्ठा, तो इस पे से क्या है थोड़ा सा पानी पानी जैसा है ना, इसको मैं ऊपर से निकाल दूँगी और नीचे की थोड़ी सी गाढ़ी सी मट्ठा रह जाएगी जिससे बनाऊँगी मैं रायता। तो क्योंकि अभी गर्मी का टाइम है तो जब घी वगैरह चलाते हैं ना तो आजकल पानी ज़्यादा ही यूज होता है, इसमें ठंडा पानी वगैरह डालना पड़ता है, नहीं सर्दी में इतनी पतली मट्ठा नहीं होती है। तो बस ये ले लिए मैंने इसमें, और इसमें ले लिए बहुत सारे बहुत सारे क्या मसाले जो जो मैं डाल रही हूँ आपको बता देती हूँ। तो भुना हुआ जीरा, काला नमक और सफ़ेद वाला नमक, दोनों नमक का यूज़ करती हूँ, और मिर्ची, ये सारी चीज़ें डाल दूँगी। और क्योंकि और रायता मसाला, और बस यहाँ पे ये देखिए पक के तैयार हो गया था, तो इसको मैंने छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए। और भरवा करेला ना थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगाता है, और बच्चे ना ट्यूशन पढ़ के आ चुके हैं और बस इनकी फरमाइश हो रही है कुछ ना कुछ खाने की। और टाइम भी हो चुका है दस, ये सब करते करते, क्योंकि बाहर का भी करके आई फिर अंदर का भी, तो टाइम तो देखिए लग ही जाता है। तो बस इनको मैं भर लूँगी यहाँ पे अच्छे तरीके से कवर करके पूरा जो भी मसाला है इसमें। और इसको भरने के बाद फिर मैं लूँगी एक रील का धागा, क्योंकि जब हम इनको फ्राई करेंगे तो इनका मसाला बाहर ना निकले, इस वजह से अच्छे से सिक्योर कर दूँगी इनको। और करेले आधा के जी थे तो बस इतने ही थे, लेकिन इतने काफ़ी हैं, खाने वाले लोग आज बहुत कम हैं। तो यहाँ पे रख दिया मैंने ऑयल गर्म होने के लिए, और और ऑयल ना मैंने थोड़ा सा ज़्यादा रख दिया है, वैसे भी करेले में ज़्यादा लगता है लेकिन मैंने थोड़ा सा ज़्यादा रखा। अभी देखना, अभी मैं बाद में इसको निकाल लूँगी, लेकिन ये तरीके से करेले बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाते हैं, नहीं तो करेले को बनने में टाइम बहुत लगता है। तो बड़ी सावधानी के साथ हमें इनको इसमें छोड़ना है, क्योंकि छींटे पड़ते हैं, गर्म ऑयल है तो इसकी वजह से। और बस दो से तीन मिनट तक मैं इसको इसमें फ्राई कर लूँगी अलटते पलटते हुए। और इसमें दो से तीन तीन मिनट के अंदर ही ना ये आधा कम से कम पक कर के तैयार हो जाता है। तो बस चलिए इसको फ्राई करते हैं फटाफट से। और फिर इसके बाद देखिए, अभी देखिए आधा सा ये पक चुका है ना, अभी आधा सा, अभी इसको कलर भी आपको हल्का सा चेंज दिख रहा होगा, लेकिन अभी पूरा तरीके से नहीं पका है। अब मैं इसमें से जो एक्स्ट्रा ऑयल था सारा देखिए मैंने निकाल दिया है और इसको छान दिया है, क्योंकि वो हमारा सब्ज़ी में काम आ जाएगा, बेकार नहीं जाता है, सब्ज़ी में तड़का लगा लेंगे। और बस अब इसके ऊपर से थोड़ा सा मैं नमक डाल दूँगी, क्योंकि जो थोड़ा सा इसमें ना नमक नमक का टेस्ट आ जाएगा और गलेगा भी जल्दी। और जो बचा हुआ मसाला था ना वो भी मैंने डाल दिया। और अब इसको धीमी आंच पे हम पकने देंगे पाँच सात मिनट या दस मिनट मान लीजिए। और देखिए दस मिनट के अंदर ना करेले बन के हो गए हमारे तैयार और काफ़ी अच्छी सब्ज़ी बनी थी। आप इस तरीके से बनाएँगे, ट्राई करेंगे तो आपको पता चलेगा। तो मैं देख रही थी गल गए कि नहीं, और अच्छे से गल भी गए हैं। और यहाँ पे फरमाइश थी दिव्या की मैगी खाने की, तो वैसे तो उतनी बनती नहीं है, अभी तो बहुत कम बच्चों ने खाना कर दिया है, हफ्ते पंद्रह दिन दस दिन ऐसा निकल जाता है, क्योंकि ये चीज़ें ना सेहत के लिए वैसे भी अच्छी नहीं होती हैं। और बच्चे नहा लिए, मैंने नहला दिया इनको, और अभी फ़िलहाल मैं भी नहा के आ गई हूँ। और फट नहाने के बाद आज मैं बना रही हूँ रोटियाँ। और वैसे मैं हमेशा चूल्हे पे बनाती हूँ, आज बस मैं और पापा जी और बच्चे हैं खाने वाले, तो बस मैं इस पर सेकने बैठ गई हूँ। बहुत केयरफुली बना रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ टेंशन मत लेना, और ना मैं इस पर बनाती हूँ, सच बताऊँ वैसे तो आप देखते ही हो। और खाना हो गया है तैयार हमारा बन के, तो चलिए लगा लेते हैं अपनी थाली खाने के लिए, करेले और रायता और रोटी, और साथ में काट लूँगी मैं प्याज, जो कि काफ़ी अच्छी होती है गर्मी में। और खा पी के अभी कर रहे हैं हम रेस्ट, टाइम हो गया है एक बज गया है। और आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, I hope आपको अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छी।